गुलाब एक ऐसा पौधा है जो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं, तो शायद इसलिए हम लोग इसको बहुत पसंद करते हैं। दोस्तों हालांकि गुलाब के पौधे पे समर के सीज़न में फ्लावरिंग तो होता नहीं है, क्योंकि ये मतलब विंटर सीज़न वाले प्लांट है, लेकिन अगर आप इसको थोड़े से अच्छी तरीके से केयर कर पाओ तो इसमें summer season में भी फ्लावरिंग आप पा सकते हो। तो दोस्तों इसके बारे में मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। इससे पहले मैं प्रदीप, आपका Rooftop Garden दोस्त, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करता हूं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो इसको Like share कमेंट जरूर कीजिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। आज मैं कुछ टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं कि एक गुलाब के पौधे पे आप कैसे समर के सीज़न में फ्लावरिंग पा सकते हैं उसके बारे में। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हो कि मेरे पास एक देसी Rose प्लांट है जिसमें आप देख पा रहे हो कितने सुंदर से भी फ्लावरिंग हो रहे हैं, और मेरे पास 4 इंग्लिश Rose है जिसका लीव्स आपको देख के ही समझ में आ जाएगा कि इंग्लिश प्लांट का जो लीव्स होते हैं तो देखिए बहुत ही बिग साइज़ का होता है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरे इंग्लिश प्लांट पे भी कितने सुंदर अभी फ्लावरिंग हो रहे हैं। देखिए बहुत सारे अभी फ्लावरिंग लगे हुए हैं प्लांट पे। और भी मेरे पास कुछ पौधे हैं जो कुछ दिन पहले फ्लावरिंग कर रहा था लेकिन अभी वो नहीं है। ये देखिए, और यहाँ पे एक मेरा इंग्लिश Rose है जो बहुत ही डीप रेड कलर के है। तो मैं कुछ टिप्स बताने वाला हूँ। पहले नंबर पे जो टिप्स है वो है गर्मी के सीज़न में आपको Rose प्लांट को थोड़ा शेडी एरिया प्रोवाइड करना पड़ेगा। मतलब मेरा बोलने का मतलब ये है कि आप उसको दिन भर के 3 या 4 घंटे ही धूप मिले ऐसे जगह पे इसको रखिए जहाँ पे धूप 3 या 4 घंटे मिले। नेक्स्ट जो टिप्स है मेरा वो है गुलाब के पौधे पे जो Fertilizer आप दीजिए वो दीजिए मास्टर्ड केक का लिक्विड Fertilizer. वो महीने में एक बार दीजिए, ज़्यादा यूज़ मत कीजिए। बहुत ही पतला करके इसको पानी के साथ मिक्स करके आप इसको दे दीजिए हर 30 दिन के अंतराल पे। तो आपके पौधे का ग्रोथ तो चलता रहेगा और पौधे पे फ्लावरिंग भी आता रहेगा। दोस्तों नेक्स्ट जो मेरा टिप्स है वो है पौधे की गुड़ाई। महीने में एक बार इसको गुड़ाई कर दीजिए ताकि प्लांट पे एयर सर्कुलेशन अच्छी रहे। दोस्तों उसके बाद मैं जो टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ वो है Watering. दोस्तों गुलाब के पौधे पे दिन में एक बार Watering करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप हो सके तो सुबह के वक्त इसको Watering किया कीजिए, नहीं तो एकदम शाम के वक्त। नेक्स्ट जो टिप्स है मेरा वो है आपके अगर प्लांट पे फ्लावरिंग खिल के वो मुरझा गया हो तो उस फ्लावर को आप काट के फेंक दीजिए। जैसे कि आप देख पा रहे हो ये जो पौधा फ्लावर है मेरा, देखिए अभी थोड़ा उतना खिला नहीं है क्योंकि ये 2-3 दिन पहले ही खिला था, अभी देखिए मुरझा रहा है, तो इसको यहाँ से काट के फेंक देना पड़ेगा। तो दोस्तों ये करना बहुत ही ज़रूरी है आपके पौधे पे ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए, क्योंकि ये अगर आप करोगे तो यहीं से इसका नया से 2 स्टेम निकलना चालू हो जाएगा, तो उससे आपके फ्लावरिंग भी बहुत ज़्यादा होगा प्लांट पे।
तो दोस्तों जैसे कि मैं पहले ही बताया, एक फ्लावर खिलने के बाद उसको काट कर देना चाहिए। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं इसको यहाँ से काट कर दिया था, तो देखिए यहाँ से इसका नए से देखिए एक स्टेम निकलना शुरू हो गया। यहाँ से भी निकल रहा है, यहाँ से भी एक निकल रहा है, ये देखिए आप देख पा रहे हो। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पे मैं इसको कट कर दिया था, तो देखिए यहाँ पे भी इसका नए से स्टेम निकलना चालू हो गया। देखिए यहाँ से निकल रहा है, देखिए यहाँ से निकल रहा है। तो दोस्तों फ्लावर खिलने के बाद उसको कट करके फेंक देना बहुत ही ज़रूरी होता है। दोस्तों सबसे आखिर में जो मेरा टिप्स है वो है इन्फेक्शंस के बारे में। दोस्तों मेरे जो पौधे हैं उसमें कभी भी फंगल इन्फेक्शन या फिर पेस्ट का अटैक होता नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा पेस्टिसाइड इसमें यूज़ नहीं करता हूँ। लेकिन फिर भी अगर आपके प्लांट पे किसी प्रकार पेस्ट का अटैक हो तो आप इसमें रोगर का इस्तेमाल कर सकते हो। 10 ड्रॉप रोगर 1 लीटर पानी में मिक्स करके आप सुबह के वक्त इसको स्प्रे कर दीजिए, तो आपके पौधे पे पेस्ट का अटैक नहीं होगा। इसको आप हर 15 दिन में एक बार कर सकते हो। दोस्तों मेरे पास अभी एक इंग्लिश Rose का कटिंग है, देखिए इसमें भी कितने सुंदर से देखिए अभी फ्लावरिंग हो रहे हैं। एक तो फ्लावर अभी लगा हुआ है और ये देखिए अभी बर्ड्स भी बहुत सारे आ रहे हैं मेरे प्लांट्स पे। ये देखिए ये एक फ्लावर खिल चुका है, तो इसको ऐसे आपको काट के फेंक देना है। और यहाँ पे भी देखिए कितने सारे अभी बर्ड्स है, यहाँ पर भी देख सकते हो बहुत सारे बर्ड्स लगे हुए हैं। कुछ दिन पहले ही मैं इस प्लांट को रिपोर्ट किया था, जिसके बारे में मैं आप लोगों के साथ शेयर ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो दोस्तों ये तो था छोटी सी जानकारी Rose प्लांट के ऊपर कि आप कैसे इसको समर के सीजन में फ्लावरिंग पा सकते हो एक Rose प्लांट से। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो जरूर इसको Like share कमेंट कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना और अपना फैमिली का ख्याल रखिए। तो दोस्तों चलते हैं, बाय।